नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। राजकुमार राव को गैंग्स ऑफ वासेपुर में नवाजुद्दीन सिद्दीकी जैसा बड़ा रोल मिलने वाला था। उन्हें फिल्म के डायरेक्टर अनुराग कश्यप ने यही कहकर कास्ट भी किया था। राजकुमार राव उस वक्त इंडस्ट्री में नए थे। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि इतनी बड़ी फिल्म उनके हाथ कैसे लग गई। हालांकि आगे चलकर अनुराग कश्यप ने स्क्रिप्ट में कुछ बदलाव कर दिए। राजकुमार राव का पहले की तुलना में रोल कम हो गया। हालांकि राजकुमार के पास उस वक्त विकल्पों की कमी थी, साथ ही कम समय में इतनी बड़ी फिल्म ऑफर भी हो गई थी। इसी वजह से वो फिल्म से नहीं हटे। उन्होंने छोटे रोल को स्वीकार कर काम करना जारी रखा। एक इंटरव्यू में राजकुमार राव ने कहा, अनुराग कश्यप ने मेरी फिल्म लव सेक्स और धोखा देखी थी। उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि वे एक फिल्म बना रहे हैं जिसका नाम है गैंग्स ऑफ वासेपुर। उन्होंने मुझसे कहा कि मेरा रोल फिल्म में फैजल खान के बराबर होगा, दोनों में लड़ाई दिखाई जाएगी। बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था कि मुझे अनुराग कश्यप की फिल्म में काम करने का मौका मिल रहा था, वो भी सीधे लीड रोल में। राजकुमार राव और नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने अपने रोल की तैयारी भी शुरू कर दी थी। दोनों 10 दिनों के लिए वासेपुर भी गए थे। राजकुमार ने आगे कहा, अचानक एक दिन अनुराग कश्यप ने मुझे बुलाया। अनुराग ने कहा कि उन्होंने फिल्म की कहानी में कुछ बदलाव किया है। अनुराग ने बताया कि अब वे 2 पार्ट में फिल्म बनाएंगे। कैरेक्टर्स में भी कुछ बदलाव किए गए हैं। अनुराग ने मुझसे कहा कि अगर आप चाहें तो फिल्म से निकल सकते हैं। हालांकि मुझे इस बात का बुरा नहीं लगा। मैं अनुराग के फिल्म में काम कर रहा था, मेरे लिए यही बड़ी बात थी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।